हेलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल उत्राखंड जी के वेरी इजी ट्रिक्स में और आज की वीडियों दोस्तो हम बात करेंगे उत्राखंड आधुनिक इतिहास के महत्वपूण 50 प्रस्नों के बारे में और दोस्तो ये वीडियो आपके उत्र अधिकारी हो गया कर राजस हो गया ऐसाई के जो एकजाम सूंगे आगामी समय में विपीडी हो गया बंदी रक्षक का बहुत सारे अभीरतियों का प्रस्तो बहुत ज्यादा मैत्वपूर्ण है वीडियो पसंद आती तो वीडियो को लाइक जूर करें कमेंट जरूर करें आपने दोस्तों के साथ में वीडियो को जरूर सेयर करें और आधुनिक उत्राखंड का दोस्तों हमारा टेस्ट का पार्ट वन आज रहने वाला है जिसमें मैं आपको 30 महत्वपूर्ण प्रस्नों के बारें बताऊंगा दोस्तों जो के आपके आगामी एक्जाम्स के लिए ब अकोर्डिंग टो अपने इसाब से दोस्तों टेस्ट के रूप में भी लगा सकते हैं चले शुरू करते हैं दोस्तों आज की स्वीडियो को आज का मारा पहला प्रस्न है किस वर्से दुगड़ा में पहले आरी समाजी स्कूल की स्थापना की गई थी तो 1910 में दोस्तों कहा की गई थी दूगड़ा पॉड़ी गडवाल में की गई थी तो प्रस्न है इस प्रकार सभन सकता है कि आरी समाज के जो प्रतिनेदी थे उनके द्वारा प्रत्हंतर समाजी स्कूल की स्थापना गया था 1913 में अल्मुडा में दुस्तों कहांपे अल्मुडा में उत्राखंट के अल्मुडा जन्पद में आरी समाज के सुद्धिक्रन सामारो में हर जनेव परदान कर उनको सवर्णों के समकक्ष बराबरी का दरजा लाई जाने का प्रियतन किया गया था इसलिए यह प्रस विभू तो धरमार्थ हस्पताल की सुरुआत की गई थी? चंपाओ से धरमार्थ हस्पताल की सुरुआत की गय थी और 1903 में दोस्तो मायावती आश्रम में है क्या धर्मारत अस्पताल वहीं से दोस्तों मारा क्या हुई थी धर्मारत अस्पताल की शुरुवात हुई थी कहाँ पर मायावती आश्रम से कब 1903 ये भी आपको डायक लिए रशने कहाँ पर चंप आउट से अगले परसन की बात करते हैं हैपी कलब की स्थापना किसके द्वारा की गई थी तो हैपी कलब की स्थापना दोस्तों सबसे वहले कब की गई थी तो 1903 में की गई थी हैपी कलब की स्थापना कहां की गई थी जोस्तों पर आपको right answer मानना है, गोबिन्द बलब, पंत कौन? अगला पुच्टन है, हुटका कलब की स्थापना किस वर से की गई थी? तो हुटका कलब की स्तापना दोस्तों कब हुई थी? 1906 में हुई थी, हैपी कलब 1903, दोस्तों कहां पे? अल्मुडा में, और हुका गलब की स्थापना कब हुई थी 1906 में हुई थी किसके द्वारा की गई थी चिरेंजी विलाल सहाजी के द्वारा की गई थी तो ये दोनों प्रस्थन आपको याद रखना है हैपी गलब पुछा जाएगा तो आपको गोविंद बलब पंथ दोस्तों सही अंसर मारना है ठीक है गोविंद बलब पंथ हैपी गलब 1903 और अगर दोस्तों हुका गलब पुछेगा तो 1906 और चिरेंजी भी लाल सहाजी के द्वारा इसके स्थापना की गई थी ठीक है अगले प्रस्थन की बात करते हैं अगला मारा प्रस्थन है स्वामी विवेका नंद ने पहली बार उत्राखंड की यात्रा कब की थी तो स्वामी विवेका नंद जी की उत्राखंड यात्रा से भी बहुत बार दोस्तों एकजाम में प्रस्थन बने हैं तो स्वामी विवेकनन जी ने उत्राखंड की पर्थम बार यात्रा कर थी, कब दोस्तों, ये करी थी, जुलाई 1890 में, कब जुलाई 1890 में, और दोस्तों मैंने इसके उपर डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, उत्राखंड स्वामी विवेकननन्द की उत्राखंड यात्रा, जो इनकी तपस्तली के रूप में या इनके ज्यान प्राप्ति स्तल के रूप में काकडी घाट अलमोडा को भी जाना जाता है। इसके तहत दोस्तों क्या हुआ था कि लार्ड रिपन ने भारती नियायदीसों को अंग्रेजी मुकदमों की सुनवाई की इजाज़त दी थी जिसके कारण अंग्रेजों ने इस बिल का विरूद किया था तो इसी बिल को कहते हैं कि इलबर्ट बिल विबाद और यहां किस 488 में हुआ था अग्राप सनवां है पर अलम़ोड आग्बार की सुर्वाद की गई थी सबसे पहले की स्वेसत्याоде किस पर होदिये कि ए ठाप melhor ख dul ज actively क्यूर कि जाती है ठीक है उसी के एक वरसे के बाद दोस्तों इसी डिबरटिंग के के द्वारा सर विल्यम मियूर के सुजाओं पर ही सन 831 इस भी में किया अलमुडा अगबार की शुरुवात की जाती है और अलमुडा अगबार के प्रतम संपादक दोस्तों कौन थे ये थे बुद्धी बलब पंते जी यहां अलमुडा अगबार दोस्तों कब बंद होता है ब स्वास्ति नामक साप्ताइक स्माचार पत्र की सुरुवात 1918 से होती है किसने कर थी दोस्तों बद्रियत पांडी जी के दवरा की गए थी और यहां पर अलमुडा अगबार की शुरुवात कप की गई थी अठार सो इगतर में की गई थी किसके सुजाओं पर सल विल्यम लोको रहा है किस वर से अलमुडा पहुंचे थे दों स्वास्ति लाब लेने के लिए लॐस्तों सुजाओं लंदन मिस्नरी सोसाइटी के जो पाधरी थे कौन बदं यहां अलमुडा किस वर्स पहुंचे थे तो सानथ 050 दोस्तों क्या पाध्रीं रेवरेंड बदन क्या पह गिर्जागर भी खुला गया था इसकूल और गिर्जागर भी किसने खुला था अलमुडा में पादरी रेवरियंट बढ़न के द्वारा खुला गया था और स्वास्तर लाब लेने के लिए 850 पहुचे थे उसके बाद में यहां पे इसाई धर्म का प्रजार प्रसार का काम कि वो था दोस्तो अंद्रिया कौन था अंद्रिया सॉरी अंद्रिया नी दोस्तो ख्याली था ठीक है ख्याली कौन था ख्याली इसाई धर्म अपनाने वाला क्या था पहला गड़वाली व्यक्ति था यह आपको याद रखना है कौन था ख्याली जो था दोस्तो यहां पेसे से क्या था एक मिस्ट्री था और इसने इसाई धर्म को अपनाया था अठाटी के और वहीं दोस्तों यहां पर एक और प्रस्न पुछाता है कि उत्राखंड की भूमी पर इसाई धर्म की दिख्षया लेने वाला पहला व्यक्ति कौन था तो वहां पर आपका अंदरिया अंसर हो जाएगा तो दोनों कर्शन दोस्तों अलग लग हैं दोनों के संदर्व अलग लग हैं अगर आपसे सिंपल ही प्रस्न पुछाता है कि उत्राखंड की भूमी पर इसाई धर्म की दिख्षया लेने वाला पहला व्यक्ति कौन था तो था अंदरिया कौन अंदरिया अगला प अगले प्रस्न की बात करते है उस तो और इसके साथ अब अंदरिया के बारे में एक और चीज याद रख सकते हैं कि अठार सु तिरपन इस भी में मसूरी में इसने क्या क्या था कबीर पंथी सादू के रूप में पहले था है उसके बाद में इसने इसाई धर्म की अगले प्रस्न की बात करते हैं जूबली चर्चे की स्थापना कहां की गई ठीक है तो जूबली चर्चे की दोस्तो बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी कब 1926 में दोस्तो अंग्रेजु के दोरा जूबली चर्चे की स्थापना की गई थी और कहां पर की गई थी पौडी गटवाल में जूबली चर्चे की स्थापना की गई थी अगर आफ पसना की बात करते हैं इसाई धर्म अपनाने के बाद क्याली को किसने साइमन पीटर नाम कि श्रभानद पिस दों संपर है कि किर जूब अगले बात करते हैं ऐगले पता है Mission School स्थापित किया गया था तो दुग Ninanda में दोस्तों Mission School की स्थापना की गये थी कब? Um十 water westad Washayện अघले प्रस्शने की बात करते है किस ने Women Foreign Society की स्थापना की ठीक है निन्दरकीत में से Women Foreign Society की स्थापना किसके द्वारा की गये थी और कहां की गए थी उत्राखन में इस Women Foreign Society की स्तापना थी तो स्रीमती मैंसेल जी के दौरा Women Foreign Society की स्तापना की गए थी और कहां पर की गए थी पौडी गडवाल में कहां पे पौडी गडवाल में Women Foreign Society की स्तापना की गए थी स्रीमती मैंसेल जी के दौरा अगले प्रस्तिक की बात करते हैं अगला मारा प्रस्तिक है स्वामी दयानन इंच으रसेटी ने सरोपर्थम उत्राखंड की याथरा कब करी थी तो स्वामी दयानन इंच जिनके बचपन का नाम कहता है तो मूल संकर था आरे समाज की स्तापना इनके दोरा की गई थी कब की गई थी अठार्चो पिजटर इस जीव में की गई थी और इन्होंने उत्राकिन की सरोपर्थम यात्रा कब करी यह आप से प्रिस्थन पूछा गया है अगले प्रिस्थन की बात करते हैं नैनिताल की सत्य धर्म प्रकासनी सभा को किस वर्षा आजी समाज में मिलाया गया था अगला हमारा प्रिस्थन है स्वामी विवेकनन्द जी मयावती आस्रम में कब से कब तक रुके थे तो स्वामी वेकानन्द जी दूस्तो मायावती आस्रम में 3 जनवरी 1901 से 18 जनवरी 1901 के मद्धि में रुके थे तो प्रस्ता मन सकता है स्वामी वेकानन्द जी की यहाँ उत्राखन की चोथी और अंतिम यात्रा थी और केप्टन हेंडरी सहवियर की निधन के बाद स्वामी वेकानन्द स्रीमती सहवियर को सांत्वना देने मायावती आस्रम आये थे और वो यहाँ पे 3 जनवरी 1901 से लेकर के 18 जनवरी 1901 के बीच है तो सवामी वियकाननाजी उत्राखन की दोस्तों 4 यात्रेयें हुई थी 3 जनवरी 1901 से लेकर 18 जनवरी 1901 तक पुके थे, अगर आप पर रसन की बात करते हैं, अलमुला अकबार का सरकारी रेश्टेशन नंबर क्या था, तो अलमुला अकबार 1871 में इसकी सुरुवात होती है, बुद्धी बदलब पंते जी के द्वरा इसकी सुरुवात की यादती है, 1918 में ये अकबार बंद हो जाता है, जिसका रेश्टेशन नंबर दोस्तों कितना था, 10 इसका रेश्टेशन नंबर था, और इसके संपादक कौन थे बुद्धी बदलब पंते जी थे, ये भी आपको याद रखना है, अगदे प्रस्तन की बात करते हैं, अलमुला अकबार के प्रकासन पर, 1918 में किस जिप्टी कमिस्टनर के द्वरा रोक लगा दी गई थी, तो अलमुला अकबार के प्रकासन पर, 1918 में दोस्तों किसका द्वरा लोमस के द्वरा, लोमस के द्वरा क्या लग कर दी गई थी, रोक लगा दी गई थी, ठीक है, और इसका सुजाव दिया था, विल्लेम मियोड ने रेजिश्टेशन नंबर इसका दस था, अठार सवी गतर में इसका प्रकासन बुद्धि बलब पंत जी के द्वरा करा गया था, और जिस टाइम पे इस पर रोक लगी, अलमुला अकबार बंद हुआ, उस टाइम पे इसके संपादक कौन थे, वो थे, उस टो बद्री जट पांडेजी, कौन थे, बद्री जट पांडेजी थे, और लोमस के बारे में उन्होंने एक लेक लिखा था, जिसके करान लोमस के द्वरा इस पर रोक लगा दी गई थी, अगदर बसने की बात करते हैं, और इसकी स्तापना का होई थी, अठार सो सत्तर में होई थी, जोस तो बुद्धि बल्लब पंते जी जी द्वरा की गई थी, यह प्रस्ना भी बहुत ज़्यादा इंप्रेंट है, और एकजाम में दोस्तो पूछा जा सकता है, है अगले प्रस्न की बात करते हैं सरोला सभा की स्तापना किसके द्वारा की गए थी तो सरोला सभा की जोस्तो इस्तापना है वह तारादत गयरुला जी के द्वारा की गए थी कब की गए थी उनीस सो चार में सरोला सभा की स्तापना तारादत गयरुला जी के द्वारा की गए में तो सरोला सभा की स्थापना तारदत गरोला कब 1904 में और इसका मुख्याले कहा था तो टीडी गड़वाल में इसका मुख्याले था यहां गड़वाल की पर्थम जाती सभा थी अगला पसने उस्थो किस वर्स देयानन सरस्थी जी के द्वारा आरी समाज की एक साखा देर की गई थी अगले पसने की बात करते हैं सुद्य साहित्य समीति की स्थापना किसके द्वारा की गई तो सुद्य साहित्य समीति की स्थापना किसके द्वारा की गई तो सुद्य साहित्य समीति की स्थापना की गई थी किसके द्वारा सुद्य साहित्य समीति की स्थापना की अगर प्रस्तन की बात करते हैं कि गड़वाल डिबेटिंग कलब की स्थापना किसके दूरा की गए थी तो कब हुई थी गड़वाल डिबेटिंग कलब की स्थापना और 1885 में होई थी यह भी आपको याद रखना है और दोस्तों उत्राकेंड के जितने भी महत्वण संस्ता ऐसे बहुत ज्यदा मेहत्पूर्ण वीडियो है क्योंकि उससे भी एक्जाम में बहुत बार डायक्ली प्रसमें पूछे गई हैं तो तो गड़वाल यूनियन की दोस्तो पहले सचीव थे कौन तारदत गयरूला जी थे और वहीं गड़वाल यूनियन की स्तापना कब होई थी गड़वाल यूनियन की स्तापना होती है अगला हमारा पस्तन है दोस्तो कि गड़वाली समाचार पत्र के पर्थम संपादक कौन थ तो गड़वाली समाचार पत्र के दोस्तों पर्थम संपादेक थे कौन गिर्जादत नैथानी जी थे ठीक है और गड़वाली समाचार पत्र का प्रकासन कब वह था 6 मई 1905 को दोस्तों कहां से देराद उन से इस गड़वाली समाचार पत्र का क्या हुआ था प्रकासन हुआ और गड़वाल समाचार पत्र के संपाथ भी कौन थे गिरजारत नैथानी जी ही थे और गड़वाल समाचार पत्र का प्रकासन कब हुआ था 1902 में हुआ था ये भी आपको डरेक्ली याद रखना है गड़वाली का कब हुआ था 1905 में हुआ था अगला उसने किसके द्वारा तरयादतः गयरुला की तुलना रविंद्र नाह टैगोर से की गई है तो तरो पताखा पहरा है गई गई जरूर बताइएगा वीडियो पसंद आती है तभी इसको आगे दोस्तों किया जाएगा ठीक है इस प्रकार के बहुत सारे कुश्चन है दोस्तों आधुनिक उत्राखन इसके बाद में पर्थक राज जी आंदुलन इससे पहले दोस्तों मैं आपको चंद वन से परमार वन से के कुश्चन सो ऐसे करवा चुका हूँ लगिन एक बार में फिर से कोसित करूँगा कि आप लोंको एक्जाम से पहले इस प्रकार के कुश्चन को करा दिया जाए क्योंकि दोस्तों यह प्रसन इंपोटेंट है डिटेल से मैंने आपको यह चीज़ें पहले भी पढ़ाई कि इस सीरीज को कंटीनू रखा जाए या नहीं रखा जाए बांकि इससे के सांसा दुस्तों हमारी हिंदी की और उत्राखन की कई सारी मैरतन क्लासे हमारे यूट्यूब चैनल पर अप्लोडेड है अगर आपने वह वीडियोज नहीं देखी है तो आप उन वीडियोज को भ जरूर देख लिजेगा तो थैंक यू फ्रेंद्स थैंक्स वर वास्किन वीडियोज ए नेक्स थाने नेमार्ट